यह दोस्तों दिम्हें के पीछे बट्टा लगा हुआ है जो बारिस में गीला हो गया था और अभी हम उसके भी पासंग खोल रहा है यह देखिए तो आज यह देखिए अभी लगी हुई है और अभी हम देखेंगे किसमें अभी जो इनीट का कलर है वह किस प्रगार निकलता ह है क्योंकि बट्ट बारिस में गीला हो चुका था और अभी हम खोलेंगे तो पता चलेगा कि माल किस प्रगार निकलता है लाल निकलता है या पीला निकलता है कि अच्छी रह जाती तो वीडियो पर कंट्यूने बने रही है आगी दिखाँगा सबसी है तो दोस्तों जैसे क लाई का काम चालो करेंगे और देखते हैं माल जो हमारा इस प्रगार पका है तो यह अच्छा है कि अ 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 नाइस कि अ कि अ कि अ पर सबारा हुआ कि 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 तो दोस्तों देख सकते है आप भट्टी का कुछ इस प्रकार कलर है कि अ कि अ कि अ पासंग जो माल भरा हुआ था वह उसमें था गड़ गड़ा और चना बटूरा जुदा मत्व नम्मर कोईला वोलते हैं वह और इस्ट्रिम कि अधे जलन की हमारा जला हुआ कोईला हमने तीन चीज़ों का मिक्स प्रिया था इस पर इस इस देख सकते हैं यह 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 दो नम्मर कोईला बोलते हैं यह देखिए वथा टायब जो होता है इसका कवर दे सकते हाँ आप अ करते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं याप यह पर इस प्रकार कालर है और जो क्या है हमारा जो पासंग ता और उसका जो गड़ा था वह वारी समकीला हो जो कता है चिदे कुछ कार जो हमारी कटिंग की जो एटान हो बुच सामने से काली दिखती है और अभी देखिए हमने परकार है और अभी जो देख सकते हैं यह बहुआ है इसली देखिए हम बहुते लग दर शेकार नका रहेंगे तो इससे भागार फोग्पटे अंदर आपको जैसे बहुते के अंदर के निकालेंगे तो इस तक रिदम गुणाब नकलेगा असा देख सकते हैं बालश्टी जपसर करा देख सकते हैं सब्सक्राइब देख सकते मेरे पीछे लगा हुआ जो बारिस में गीला हो चुका था और अभी हमने इसकी पासंग खोल ली है तो देख सकते आप यह पासंग किस प्रकार है इसे देख सकते आप चारू तरफा इस टीच की जो हमारी इटा है वह भी तो देखो कलर में अच्व सब्सक्राइब कर देख सकते हैं इस प्रकार के अंदर से आप यह इस प्रकार के कलर आया है अंदर से आप हम अट्टक हो लेंगे तो इस पूरा इस टाइप को कलर में आला है कि देख सकते हैं आप कुछ क्लासिंग जो है पाने गिरने से हट्टे की जो इट है वह खराब हो चुकी है बाहर बाहर का शेरा पर देखें कुछ असफ्रगार ते आप यह मेरे पीछे का हट्टा यह भट्ट्या जब इसमें आग लगी हुई थी तब इसके दो देन हो चु हुआ है अभी और अभी जो है क्लासिंग की कुछ इंट जो है हमारी कटिंग की कुछ खराब हो चुकी है और दोस्तों पानी ज्यादा आने से बहुत से भट्टे भी बैट जाते हैं आग लगाओ यह कुछ भी करो क्योंकि आग जब तक हमारी इस्टेश के ऊपर पार ना कर इस्टेश पार ना करें करें यह लेवल हमारा आग आ जाना चाहिए और इसके बाद यह थोड़ा बारिस हो भी तो हमारा जो भट्टा होता है वह हमारा खराब हो जाता है बारिस ज्यादा होने पर भी बड़े बड़े भट्टे जो होते हैं वह आप फानी के कारण बुझ जाते हैं कि तो हमारा बट्टा में जो है अब क्या है हमारी आग इस लेवल में पहुंच चूकी थी जिससे हमारा जो माल था वह पक चूगा है क्योंकि बारिस थोड़ी साथ गंटे दो हुई पर तब हुई हमारी जो आग थी बड़े की वह बीचों बीच में पहुंच तो थोड़ा बहुत पानी आता है तो भट्टे जो है बहुत पक जाता है तो यदि मेरी वीडियो आपको इंफरमेटिव लगी हूँ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू और वचिंग वीडियो मिलेंगे ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ